लेकिन जहाँ तक लोगों की समस्या से जो जुड़े हुए काम रहती है हम उसको पूरा करवाते हैं और हमारा प्रयास यही रहता है कि हम जनता के काम को कर पाएँ और बिल्कुल हम उसमें खरा उतरते हैं, जनता के काम को करते हैं। समय में कार्यालय पहुँच जाना, कार्यालय में लोगों से मिलना, वार्ड में कोई भी काम चल रहा है उसका निरीक्षण करना, ये सब जानकारी लेना, जनता के बीच में हमारा रह के जनता का सेवा करना ही हमारा मुख्य उद्देश्य है।
बड़ा वार्ड है आपका, कुल कितने राशि के लगभग काम हुए हैं?
हमारे यहाँ धीमर समाज डूमरतराई में हम लोग भवन का निर्माण किए, मेहर समाज के लिए भवन का निर्माण किए, झेरिया साहू समाज के लिए हम लोग भवन का निर्माण किए, देपुरी में 25 लाख का भवन बन रहा है, यादव समाज के लिए भवन का निर्माण किया गया है।
तीन माह के बाद चुनाव है नगर निगम का, वार्ड को लेके तो आपकी तैयारी कैसे चल रही है?
चौदह करोड़ के आसपास का काम हम लोग पूरे वार्ड में करवाए हैं। और चैनल के माध्यम से बोलना चाहूँगा मैं, मेरे वार्ड में भी दो महीने से एक ही गाड़ी आ रहा है सफाई कचरा उठाने के लिए, तो वो बहुत बड़ा समस्या मैंने लिखित में भी जोन कमिश्नर को इसकी जानकारी दी है। एक गाड़ी अभी बन के आया, फिर दूसरी गाड़ी बनने के लिए चले गए हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप सफाई का स्तर आप कुछ कमी करके नहीं सुधार सकते। अगर आपको सफाई की स्तर सुधारनी है तो जो सुविधा आप दे रहे हो उसको पूरा कंटिन्यू रखिए। अब लगभग एक वार्ड में दो महीने से गाड़ी नहीं आना मतलब लोगों को परेशानी हो रही, साथ में हमें भी परेशानी है, क्योंकि अभी त्योहारी सीजन है, अभी गणेश जी की चतुर्थी, गणेश चतुर्थी आ रहे हैं, फिर नवरात्रि आएगा, तो इसमें क्या है लगातार आपको सफाई पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है और गाड़ी एक ही आ रहा है। तो इसकी शिकायत मैंने दो तीन बार जोन में की है, स्वास्थ्य अधिकारी के द्वारा बोला जाता है कि एक दो रोज़ में बन के आ जाएगा करके। तो मैं चाहता हूँ कि जो गाड़ी नियमित रूप से आ रही है, है ना, तो उसको आने देना चाहिए।
जय जोहार chhattisgarh, आप मन देखा तो news72, मैं हूं हरिबंधु नायक। news72 की टीम आज, अ, डूमरतराई आई हुई है। यहाँ बाबू_जगजीवन_राम_वार्ड में हम सर्वे में आए हुए हैं और इस दौरान हमारी भेंट मुलाकात यहाँ के पार्षद प्रतिनिधि Rishi Barley जी से हुई है। बाबू_जगजीवन_राम_वार्ड, वार्ड क्रमांक 53। बारले जी, सबसे पहले news72 में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आपका हमारे वार्ड में स्वागत है, अभिनंदन है।
बारले जी, लगभग नगर निगम का कार्यकाल समाप्ति की ओर साढ़े चार वर्ष हो चुके हैं। आने वाले समय में नगर निगम चुनाव होना है। आप इस साढ़े चार वर्षों के दौरान वार्ड में वार्ड विकास के लिए, जनहित के लिए कौन-कौन से विकास के काम हुए हैं, थोड़ा विस्तार से बताइए।
जी, जैसे कि हमारे वार्ड क्रमांक 53 के क्षेत्र में जो प्रमुख रूप से मैं सोचा था कि इस काम को कर पाऊँ करके, तो जैसे देपुरी शमशान घाट पहुँच मार्ग है, बहुत बुरा स्थिति रहता था वहाँ पे, आज वहाँ पे सड़क का निर्माण हुआ है। देपुरी शमशान घाट जो सौंदर्यीकरण हुआ है, डुमरतराई शमशान घाट में सौंदर्यीकरण का कार्य हुआ है, डुमरतराई शमशान घाट में पहुंच मार्ग बना है। ऐसे बहुत सारे काम हैं जिसको हम लोगों ने कराया है। सीसी रोड का निर्माण हो, चाहे कॉलोनी में हो, चाहे बस्ती में हो। मेरे यहाँ तीन बस्ती लगभग आता था, जैसे डुमरतराई पूरा बस्ती है, देपुरी पूरा बस्ती है, फुंडहर का आधा हिस्सा मेरे में आता है, कुछ महात्मा गांधी नगर का एरिया आता है और वो पूरा लाइन से जो कॉलोनी है वो सब आता है। तो हम लोगों ने सीसी रोड के साथ साथ नाली का भी निर्माण किए, बहुत सारे सामुदायिक भवन का निर्माण भी किए, सामाजिक भवन का निर्माण हुआ है, बहुत सारे काम हमारे वा, वार्ड में हुआ है।
बड़ा वार्ड है आपका, कुल कितने राशि के लगभग काम हुए हैं?
हमारे अभी साढ़े चार साल लगभग हुआ है और हमारे वार्ड में लगभग हम लोग चौदह करोड़ के आसपास का काम कर चुके हैं। पीडब्ल्यूडी का काम अलग है, ये हमारे नगरीय निकाय का बजट है जो चौदह करोड़ के आसपास का काम हम लोग पूरे वार्ड में करवाए हैं।
हम वार्ड सर्वे के दौरान देख रहे थे, कुछ लोगों से हमको जानकारी मिली, खासकर धीवर पारा जो है यहाँ का एरिया डुमर तालाब में, उनके द्वारा कहा जा रहा है कि तालाब का सौंदर्यीकरण नहीं किया गया है, जो कि मुख्य बातें हम लोगों की मांग रही है पार्षद से।
जी।
इस पर क्या कहेंगे?
देखो, जो हमारे डुमरतराई में एक प्रमुख तालाब है, पैठू तालाब है, और पैठू तालाब का राशि अभी सौंदर्यीकरण का स्वीकृति नहीं हुआ है। मैं बता देना चाहता हूँ कि हमारे वार्ड में लगभग आठ तालाब हैं। आठ तालाब में दो तालाबों का सौंदर्यीकरण हुआ है और जो पैठू तालाब है उसकी भी स्वीकृति के लिए हम लोगों ने आवेदन दिए हुए थे, लेकिन अभी तक उसका स्वीकृति नहीं हुआ है। और मैं आपको इस चैनल के माध्यम से लोगों को बताना चाहता हूँ कि पैठू तालाब जो है, जब मेन रोड का निर्माण हुआ, रोड चौड़ीकरण हुआ, तो वहाँ पे एक पुल है, तालाब के सामने में एक पुल है, उस पुल से पूरा गंदा पानी होकर तालाब में ही जाता है। इसकी शिकायत मैंने कई बार नगर निगम में लेटर के माध्यम से और अधिकारियों को वहाँ पे बुलाकर उसको मैं दिखाया हूँ, लेकिन उसका समाधान अभी तक नहीं निकला है। बिल्कुल मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि सौंदर्यीकरण नहीं हुआ है और मेरा ये प्रयास है कि अभी दो चार महीने में मैं कोशिश करूँगा, मैं शासन को भी अभी जो वर्तमान में सत्ता शासन में है मैं उसको लेटर दिया हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में उसका भी सौंदर्यीकरण कार्य पैठू तालाब में किया जाएगा।
आप लोग जब यहाँ पर पार्षद पार्षद प्रतिनिधि बने तो प्रदेश में कांग्रेस की सरकार रही, लेकिन अब यहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार, विष्णुदेव की सरकार आ चुकी है। ऐसे में सरकार बदलने का असर नगर निगम के कार्य पर कितना पड़ा है?
देखो, हमारा तो काम है जनता से मिलना, जनता की बातों को सुनना, जनता के कामों को करना। हमारा लगातार जनता के बीच में सीधा संपर्क है। ठीक है, लोग सोचते हैं कि बीजेपी का गवर्नमेंट है तो कांग्रेस के वार्ड में फंड नहीं देगा, लेकिन जहाँ तक लोगों की समस्या से जो जुड़ी हुई काम रहती है हम उसको पूरा करवाते हैं। और हमारा प्रयास यही रहता है कि हम जनता के काम को कर पाए। और बिल्कुल हम उसमें खरा उतरते हैं, जनता के काम को करते हैं। समय में कार्यालय पहुंच जाना, कार्यालय में लोगों से मिलना, वार्ड में कोई भी काम चल रहा है उसका निरीक्षण करना, ये सब जानकारी लेना, जनता के बीच में हमारा रह के जनता का सेवा करना ही हमारा मुख्य उद्देश्य है।
Rishi Barle जी, आपने वार्ड में 16 करोड़ रुपए राशि के यहाँ पर विकास के काम कराए हैं, तो इसमें समाज के लिए किस किस समाज के लिए आपने भवन बनवाया है, निर्माण कार्य करवाया, थोड़ा उसको विस्तार से बताइए।
जी, आपको बताना चाहता हूँ मैं कि डुमरतराई में सांस्कृतिक भवन जो अभी पार्षद कार्यालय में 25 लाख भवन का निर्माण हो रहा है। हमर क्लिनिक जो बहुत बड़ा हम लोग के लिए उपलब्धि है कि डुमरतराई वासी के लिए हमर क्लिनिक का निर्माण हो चुका है और उसमें कुछ काम बाकी है। और हमारे यहाँ धीमर समाज डुमरतराई में हम लोग भवन का निर्माण किए, मेहर समाज के लिए भवन का निर्माण किए, झेरिया साहू समाज के लिए हम लोग भवन का निर्माण किए। अभी सांस्कृतिक भवन डुमर देपुरी में 25 लाख का भवन बन रहा है, सतनाम चौक के पास, कमल विहार, कौशल्या माता विहार के पास। वैसे ही मैं आपको बताना चाहता हूँ, डुमरतराई में 5 जगह हम लोगों ने रंगमंच का निर्माण किए, जहाँ पे लोग गणेश जी का, माँ दुर्गा का मूर्ति स्थापना करते हैं। ऐसे जगहों में हम लोगों ने 5 जगह रंगमंच का निर्माण किए हैं। तो ये हम चाहते कि सभी समाज के लिए एक भवन बन जाए, ताकि सब समाज को लगे कि हमारे लिए, यादव समाज के लिए भवन का निर्माण किया गया है। तो अभी मैं ये चाह रहा हूँ कि हमारे डुमरतराई और देपुरी में बाबा गुरु घासीदास मंदिर के पास 20-20 लाख रुपए का भवन का निर्माण अभी कांग्रेस शासनकाल में स्वीकृति हो गया था, टेंडर भी लग गया था, बट वो अधोसंरचना का मत था, तो शासन के तरफ से आदेश आया कि जो काम अभी आया है उसको निरस्त करना है करके, तो मैं उसी काम में लगा हूँ ताकि सतनामी समाज के लिए देपुरी और डुमरतराई बाबा गुरु घासीदास मंदिर के पास एक 20-20 लाख का भवन बन जाए।
Rishi Barle जी, कोविड काल के समय में आपने जो वार्ड में काम किया है उसको थोड़ा जनता जानना चाहती है, बताएं।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे ही हमारी सरकार बनी, ठीक एक साल के बाद और नगर निगम का चुनाव हुआ, उसके बाद हम लोग सब पार्षद चुन के आए। उसी दौरान छः महीने के बाद आप लोग सभी ने देखा है कि ये कोरोना काल महामारी जो पूरा पूरे देश विश्व में फैला हुआ था, तो दो साल हम लोग का लगभग लगभग पूरा कोरोना काल में कट गया, बचा जो तीन साल। और मैं ये तीन सालों में बताना चाहता हूँ कि हमने बहुत अनेकों कार्य वार्ड के लिए किए हैं, जैसे कि सतनाम चौक में एक भव्य सेट का निर्माण हुआ है, सभी समाजों का लगभग लगभग भवन हमारे वार्ड में है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, कोरोना काल में जो हम लोगों ने कार्य किए हैं उसका अभी तक कोई ये नहीं है। हम लोग यहीं राशन बांटने का कार्य, पूरा सैनिटाइज, ब्लीचिंग, ये सब छिड़काव का कार्य हम लोगों ने लगातार पर डे हमारे सफाई कर्मचारी को मैं उसमें बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने अपनी जान के खतरे में डालकर पूरे वार्ड में सफाई व्यवस्था को बहुत अच्छे से कर पाए।
आपके यहाँ महतारी वंदन योजना भारतीय जनता पार्टी की एक महिलाओं के लिए खास योजना चली थी और इसी के चलते chhattisgarh में लोगों का कहना है कि महिलाओं ने चढ़ बढ़कर वोटिंग किया भारतीय जनता पार्टी को और सरकार भाजपा की chhattisgarh में आ गई। महतारी वंदन योजना का महिलाओं को यहाँ पर कितना लाभ मिला, कितने लोगों को आपने लाभ दिलाया?
देखो, हमारे यहाँ ऐसा है कि महतारी वंदन योजना में सभी महिलाओं ने बहुत बढ़ चढ़ के फॉर्म भरे थे और लगातार अभी भी हम लोग से जानकारी लेते हैं कि भैया हमारा फॉर्म भर सकते हो क्या करके, लेकिन आप लोग को सबको पता है कि एक पार्षद फॉर्म नहीं भर सकते। शासन का जो भी आदेश नियम रहता है उसी के अनुसार हम लोग भी चलते हैं। बहुत लोगों का अभी जैसे हर महीने एक तारीख को मुख्यमंत्री जी महतारी वंदन योजना का पैसा जारी करते हैं। मैं देखता हूँ कि डूमरतराई से ही प्रायः कई लोग, कई महिलाओं का पेमेंट नहीं आता है। अब वो हमारे पास आते हैं कि पेमेंट नहीं आया करके, तो मैं ठीक से जवाब नहीं दे पाता हूँ। मैं कहाँ पर शिकायत करूँ ये सोचते रहता हूँ क्योंकि ना उसका कोई शिकायत केंद्र है, ना हम किसी को बता सकते हैं, ना उसका नया फॉर्म भर सकते हैं। तो शासन को इस ओर ध्यान देना चाहिए कि अगर जो जिसको कंटिन्यू मिल ही रहा है, है ना, उसका बंद ना हो, या बंद हुआ है तो कारण क्या है, क्योंकि महिलाएँ कहीं आ जा नहीं सकती, वो आएँगे जो पार्षद रहते हैं उसके पास जाकर जानकारी लेंगे। अगर पार्षद के पास जानकारी नहीं है तो ये थोड़ी शासन को सोचना चाहिए कि जो मिल रहे महिलाओं को लाभ वो कंटिन्यू मिले।
बारले जी, आप एक जनप्रतिनिधि हैं, जनता की हर समस्या को आप प्रमुखता से ध्यान देना आपका दायित्व है और इस संबंध में जो भी शिकायत अगर आती है तो आप कलेक्टर के ध्यानाकर्षण में ला सकते हैं, क्योंकि शासन का प्रतिनिधि जिलाधीश होता है। तो इस पर आप लिखित में कोई कार्रवाई करते हैं या नहीं करते हैं?
मैं जोन में लिखित में ये कार्रवाई के लिए मैं दिया हूँ ताकि हमारे पास भी एक जानकारी रहे कि अगर महतारी वंदन योजना का पैसा नहीं आ रहा है तो हम कहाँ पर किसी को टोल फ्री नंबर दे या जानकारी दे ताकि उसको पता चल पाए कि यहाँ पे शिकायत करने से हमें जानकारी मिल सकती है। तो मैं जोन में दिया हूँ, मैं कलेक्टर महोदय के पास अभी नहीं दिया हूँ।
भाजपा की सरकार यहाँ काम कर रही है, कानून व्यवस्था पर आपकी क्या सोच है?
कानून व्यवस्था पर तो बात करना बहुत दुखद है, क्योंकि आज की स्थिति ऐसा है कि प्रतिदिन कुछ न कुछ कांड हो ही रहे हैं। कहीं पर रेप हो रहे हैं, कहीं पर लूटपाट हो रहे हैं, कहीं पर चाकूबाजी हो रहा है। आप अभी आठ नौ महीने से बीजेपी की सरकार है, आप उसको अगर देखें आठ नौ महीने में, आठ नौ महीने में कोई सा दिन ऐसा खाली नहीं गया है कि chhattisgarh शांति से रहा है। कहीं ना कहीं अपराध का गढ़ chhattisgarh बन चुका है और इसमें लगातार हमारे कांग्रेस पार्टियों के द्वारा, सभी हमारे अतिथियों के द्वारा, सम्मानीय जनप्रतिनिधियों के द्वारा लगातार जगह-जगह आंदोलन कर रहे हैं ताकि सरकार को, जो सोई हुई सरकार है, उसको जगाने का काम हमारे कांग्रेस पार्टी कर रहे हैं।
अभी छः तीन माह के बाद चुनाव है नगर निगम का, वार्ड को लेके यहाँ पर महिला था तब आपके यहाँ के सीमा विष्णु बारले यहाँ पार्षद बनी है, तो पुरुष अगर हो जाता है तो आपकी तैयारी कैसे चल रही है?
देखो, मेरा चुनाव लड़ने का जहाँ तक बात है तो जनता तय करेगी कि मुझे चुनाव लड़ना है कि नहीं लड़ना है, क्योंकि जनता जब पिछले समय बोली चुनाव लड़ने के लिए तो मैं मैदान में आया हूँ। अगर जनता बोलती है चुनाव लड़ने के लिए तो बिल्कुल मैं चुनाव लड़ने के लिए तैयार हूँ।
सफाई की व्यवस्था हम आए दिन सुनते हैं कि क्षेत्र में सफाई, अ, मंद पड़ी है। सुनने में आता है कि ठेकेदार का सहयोगी के रूप में, पार्षद के सहयोगी के रूप में कम काम कर रहे हैं। ठे-, यहाँ पर, अ, सफाई में कितने कर्मचारी हैं और कैसा है सफाई का कार्य?
देखो, स-, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। मैं सफाई के बारे में बताना चाहता हूँ कि मेरा जो वार्ड का क्षेत्रफल है काफ़ी बड़ा हुआ है। मैंने आपको शुरू में बताया कि डुमरतराई एक बहुत बड़ा एरिया है, देवपुरी बस्ती बहुत बड़ा एरिया है, फुंडहर आधा आता है। तो क्या होता है, जो डुमरतराई सफाई कर्मचारी आते हैं वो डुमरतराई तक सीमित हो जाते हैं, जो देवपुरी में जाते हैं वो देवपुरी में सीमित हो जाते हैं, जो फुंडहर जाते हैं वो फुंडहर में सीमित हो जाते हैं, क्योंकि आने जाने में समय कट जाता है। तो हमारे वार्ड में 35 सफाई कर्मचारी है और ऐसा नहीं है कि ठेकेदार बिल्कुल हम साथ लेके गए, एक साथ होके हम लोग काम कर रहे हैं। ठेकेदार डेली लाइन अप करते हैं सफाई कर्मचारी को और उसके माध्यम से बहुत अच्छा काम हमारे वार्ड में हो रहा है। कहीं ना कहीं ऐसा है कि क्षेत्रफल बड़ा होने के कारण कुछ जगह सफाई समय पे नहीं हो पाता है और बिल्कुल इस चीज़ को नहीं मानना चाहिए कि सफाई ऐसा है कि सबसे ज़्यादा सरकार का अगर ध्यान रहता है तो सफाई पे रहता है। और बिल्कुल हमारे वार्ड में जहाँ पर खबर मिलती है कि यहाँ पे सफाई करवाना है, कुछ भी कार्यक्रम रहता है या कुछ भी इमरजेंसी रहता है, तो उसके लिए हम लोग तुरंत सफाई कर्मचारी भेज के या ठेकेदार जी सफाई कर्मचारी भेज के तुरंत उस काम को करवाते हैं। जैसे कि एक बात अभी आपके मा-, चैनल के माध्यम से बोलना चाहूँगा मैं, मेरे वार्ड में अभी 2 महीने से एक ही गाड़ी आ रहा है सफाई कचरा उठाने के लिए, तो वो बहुत बड़ा समस्या मैंने लिखित में भी जोन कमिश्नर को इसकी जानकारी दी है। एक गाड़ी अभी बन के आया, फिर दूसरी गाड़ी बनने के लिए चले गए हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप सफाई का स्तर आप कुछ कमी करके नहीं सुधार सकते। अगर आपको सफाई की स्तर सुधारनी है तो जो सुविधा आप दे रहे हो उसको पूरा कंटिन्यू रखिए। अब लगभग एक वार्ड में 2 महीने से गाड़ी नहीं आना मतलब लोगों को परेशानी हो रही, साथ में हमें भी परेशानी है, क्योंकि अभी त्योहारी सीजन है, अभी गणेश जी की चतुर्थी, गणेश चतुर्थी आ रहे हैं, फिर नवरात्रि आएगा, तो इसमें क्या है लगातार आपको सफाई पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है और गाड़ी एक ही आ रहा है। तो इसकी शिकायत मैंने 2-3 बार जोन में की है, स्वास्थ्य अधिकारी के द्वारा बोला जाता है कि 1-2 रोज़ में बन के आ जाएगा करके। तो मैं चाहता हूँ कि जो गाड़ी नियमित रूप से आ रही है, है ना, तो उसको आने देना चाहिए। और बाकी अगर कहीं पर कोई भी शिकायत मिलता तो हम लोग सफाई उसके करा सकते हैं।
जो अमृत जल मिशन योजना नगर निगम में, मिशन के बारे में थोड़ा बताइए। अमृत जल मिशन जो चल रहा है नगर में,
जैसे कि हमारे वार्ड में, अ, अमृत मिशन के तहत जो पानी टंकी का निर्माण हुआ है वो तो लगभग लगभग डेढ़ दो सालों से पूरा कंप्लीट हो गया है। उसका ग-, गड्ढा उड्ढा का जो भरने का, का कार्य था वो भी हो चुका है। अभी आप लोग देखे होंगे कि मेन रोड से एक कमल विहार तरफ जा रहे हैं जो अभी पानी सप्लाई के लिए, उसके लिए गड्ढा खोदा गया है। वो टेस्टिंग होने के बाद बराबर कर देंगे करके बोले हैं, लेकिन मैं लगातार उसके संपर्क हूँ ताकि उसको जल्दी से जल्दी बराबर किया जा सके। अभी डुमरतराई बस्ती है एक, हमारे पारधी मोहल्ला से जाता है, साहूपारा मोहल्ला, वहाँ पानी टंकी से पानी सप्लाई कम होता था। तो माननीय पूर्व विधायक सत्यनारायण शर्मा जी के आशीर्वाद से उसके शासनकाल में रहते हुए हम लोगों ने बस्ती वालों को तरफ से ज्ञापन दिया था और 19 लाख कुछ रुपया राशि हुआ था, जो अंडरग्राउंड फिर से उसमें पाइपलाइन डाला गया है। अभी लगातार टेस्टिंग चल रहा है, जब पूरे घरों में पानी आना चालू हो जाएगा तो टेस्टिंग बंद कर दिया जाएगा। अभी लगभग लगभग कार्य पूरा हो चुका है और जो मेन रोड में खुदाई हुआ है वो कहीं कमल विहार तरफ पानी सप्लाई के लिए उसको खुदाई किया गया है।
सफाई और पानी को लेकर Rishi Barley जी काफ़ी सजग हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वार्ड के प्रत्येक नागरिक तक, प्रत्येक घर तक अमृत जल मिशन का लाभ मिले। और सफाई का आलम यह है कि पीछे लगकर मशीन, थ्री डी मशीन मंगाकर, यहाँ पर जेसीबी मशीन मंगाकर सफाई करवाते हैं और रात दिन वार्ड की सफाई में लगे हुए हैं। अभी बहुत बड़ा हिंदुओं का त्यौहार है गणेश चतुर्थी और अभी तीजा त्यौहार है। अपने क्षेत्रवासियों को और Raipur वासियों के लिए क्या संदेश होगा आपका?
बिल्कुल, कल से गणेश जी की प्रतिमा जगह-जगह पूरे chhattisgarh में विराजमान हो रहे हैं। मैं इसके लिए पूरे प्रदेशवासियों को और ख़ासतौर पे हमारे वार्ड वासियों को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं। जैसे कि आज पूरे chhattisgarh में तीजा का त्यौहार को बहुत ही धूमधाम से जो chhattisgarh के हमारी दीदी बहनी मन है पूरा धूमधाम से बहुत मना रहे हैं। मैं तीज त्यौहार की भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं अपने तरफ से देना चाहता हूँ।
ये थे Rishi Barley जी, जो कि पार्षद प्रतिनिधि के रूप में अपने बाबू जगजीवन राम वार्ड में काफ़ी सक्रिय होकर कार्य कर रहे हैं। क्योंकि हमने वार्ड भ्रमण के दौरान देखा, हम पार्षद का नाम पूछते ही Rishi Barley का नाम वो लेते हैं और कहते हैं कि हमेशा हमारे दुख और सुख में तत्परता से काम कर रहे हैं। आप देखते रहे news72, मैं हूं हरिबंधु नायक। नमस्कार।